दोस्तो आपका हमारे योटीव शेनल पर स्वागत है दोस्तो आज के समय में जाता तर लड़के लड़कियां इस्कूल उम्र से ही किसी ना किसी पर आकरसित हो जाते हैं या हो जाती हैं और उन्हें पटाने के लिए ना जाने कौन कौन से तरीके भी अपनाते हैं क्योंकि जि उसी तरह से लड़कियां भी चाहती हैं कि कोई हमारा बॉइफ्रेंड हो यदि आप भी किसी खुबसूरत बला की और अकरसित हो गए हैं उसे अपना दिल दे बैठे हैं जिसने आपके दिन का चैन और रातों की नीद छीन ली है और आप उसे अपना बनाना चाहते हैं तो चल और अच्छे कपड़े पहनने बाले लड़कों की और जल्दी आकर सित होती हैं यानि कि जो लड़के बंठन कर रहते हैं इसके अलावा जो लड़के अपनी परसनेलिटी और ड्रेसिंग सेंस पर भी ध्याने देते हैं तो उन लड़कों की और स्कूल उम्र की लड़किया जल्दी आकर सित हो जाती हैं इसलिए आप इस टिप्स को फॉलो कर अपनी इच्छा पूरी कर सकते हैं सेकर नमबर दोस्तों यदि आपका किसी लड़की पर दिन आ गया है और उसे आप हर हाल में अपनी गर्ल फ्रेंड बनाना चाहते हैं तो आप जादा से जादा उस लड जादा से जादा समय तक रहती है वह उसी के बारे में जादा से जादा सोचता है और जितना जादा सोचता है उसमें उतना ही डूपता चला जाता है इसलिए आपको इस बात पर विसेर ध्यान रखना होगा लेकिन एक बात याद रखें कि उसे किसी भी तरह से डिस्टर्ग या परेशान ना करें थर्ड नमबर दोस्तों आपका उपरी लुक ही किसी लड़की की नजरों को सबसे पहले अपनी और खीचता है इसलिए आप जब भी उसके सामने जाएं तो अप्टू डेट होकर जाएं इसके अलावा उसके सामने हमेशा बिंदास रोमेंटिक और लड़कियां आलसी प्रिवित्टी के लड़कों को भाव भी नहीं देती हैं फोर्थ नमबर दोस्तों इसकूल या कॉलिज उम्र की लड़कियां लीडर से पॉपुलर कॉंस्पिडेंट और बिंदास टाइप के लड़कों की और जल्दी आकर सित होती हैं इसलिए उन्हें पटाने के लिए आपको इन खूबियों का प्रदर्सन करना होगा इसके अलावा यदि आपका सुभाव का भी मिलंग सार है और आप अपनी बातों से या अपने कारनामों से किसी लड़की के चेहरे पर हसी लाने में या मुस्कान लाने की छंसा रखते हैं तो आप किसी भी मन पसंद लड़की को आसानी से अपनी गर्ल फ्रेंड बना सकते हैं फाइब नमबर दोस्तों इस्कूल गोइंग लड़कियां उने लड़कों से जल्दी पट जाती हैं जो लड़के खुलकर उनकी सुन्दर्ता की बढाई करते हैं कि आप जिस लड़की को पसंद करते हैं उसे यह ऐसास कराएं इसके बाद उसे कुछ समय जरूर दें ताकि वह आपको अच्छी तरीके से जज़ कर सके इसके लिए पहले उससे दोस्ती करें इसके बाद ही उससे अपने दिल की बात कहें फिर मिलेंगे एक नही जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्का